नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है बड़ा सड़क हादसा हुआ है। तो कहां पर ये सड़क हादसा हुआ है पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं कि कार पर गिरा सूखा पेड़, एक की मौत, दो घायल। तो तस्वीर आप देख सकते हैं गाड़ी की पूरी तरह से हो चुकी है। तो चंबा से न्यूज़ है कि हिमाचल के चंबा ज़िले में चलती कार पर पेड़, एक पेड़ के अचानक गिर जाने के कारण हुए हादसे में एक युवक की मौत हो गई, जबकि दो अन्य घायल हैं। कार पर अचानक से पेड़ गिर जाने के कारण चालक ने गाड़ी पर से नियंत्रण खो दिया और गाड़ी श्रद्धालुओं से भरे कैंटर से जा टकराई। हादसा इतना भीषण था कि गाड़ी में सवार तीनों लोगों को जो है कटर की मदद से गाड़ी को काटकर बाहर निकाला गया। हादसा जो है नंगल श्री आनंदपुर साहिब मुख्य मार्ग पर स्थित भानुपल्ली के समीप हुआ है। घायलों को अस्पताल में भर्ती किया गया है। वहीं हादसे की सूचना मिलते ही नंगल पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर आगामी जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार चंबा के तीन युवक भानुपल्ली बिलासपुर रेल लाइन के निर्माण कार्य में जुटी कंपनी में कर्मचारी के तौर पर अपनी सेवाएं दे रहे थे। बताया जा रहा है कि जब यह तीनों एक बोलेरो गाड़ी में सवार होकर श्री आनंदपुर साहिब की ओर से जा रहे थे, इसी बीच मार्ग में अचानक से सूखे पेड़ का हिस्सा गाड़ी के आगे गिर गया, जिसके चलते चालक ने गाड़ी पर से अपना नियंत्रण खो दिया और गाड़ी नंगल की ओर जा रहे श्रद्धालुओं से भरे कैंटर से जा टकराई। हादसा इतना भयानक था कि गाड़ी की खिड़कियों को कटर की सहायता के से जो है काटकर उसमें सवार लोगों को बाहर निकाला गया। इस हादसे में जान गंवाने वाले व्यक्ति की पहचान बत्तीस वर्षीय अशरफ भट्ट निवासी चंबा के तौर पर हुई है, जबकि इस हादसे में घायल हुए दो व्यक्तियों की पहचान संजय ठाकुर व विमेश निवासी चंबा के रूप में हुई है। इस हादसे में कैंटर में सवार श्रद्धालुओं को मामूली चोटें आई हैं। इस हादसे की पुष्टि थाना प्रभारी पवन चौधरी ने की है। नंगल पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच शुरू कर दी है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश में जो है ये सड़क हादसा हुआ है। तो दोस्तों, ये थी अभी की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।